बच्चा बोलता नहीं क्या करें? मेरा बच्चा एक साल का हो गया है, अभी तक कुछ भी नहीं बोलता। या मेरा बच्चा डेढ़ साल का हो गया, सिर्फ मम्मा या पापा बोलता है। कुछ लोगों के ये क्वेश्चन होते हैं कि मेरा बच्चा तो दो साल का हो गया लेकिन अभी भी सिर्फ माँ और पापा के अलावा कुछ भी नहीं बोलता, दो एक वर्ड ही बोलता है और कुछ भी नहीं बोलता है। तो लोगों के ये क्वेश्चन रहते हैं कि मैम बच्चे की बोलने की सही एज क्या होती है, किस एज में बच्चे को कितना बोलना सीखना चाहिए, और अगर मेरा बच्चा देर से बोल रहा है तो उसका क्या कारण हो सकता है। आज मैं इसी टॉपिक पे बात करूंगी। वैसे मैं इस टॉपिक पे एक वीडियो बना चुकी हूँ, लेकिन बहुत सारे कमेंट्स आते हैं इस टॉपिक को लेके कि मैम मेरा बेटा इतने मंथ का हो गया है या वन ईयर का हो गया है या उससे भी ज़्यादा हो गया है, लेकिन वो फिर भी कुछ भी नहीं बोल रहा है या सिर्फ एक दो वर्ड बोलता है, तो इसकी क्या वजह है और बच्चा किस मंथ में लगभग कितना बोल सकता है। आज मैं उसी टॉपिक को फिर से दोहराऊँगी जिससे जो आपके कन्फ्यूज़न है वो दूर हो सके और अगर आप परेशान हैं तो आपकी परेशानी में कुछ हद तक कमी हो। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन अगर channel पर नया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और मेरे नए channel पर भी एक बार विजिट ज़रूर करिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो बच्चे की जो बोलने की सही उम्र होती है वो लगभग बच्चा जब छः से आठ महीने का होता है, आठवें महीने के होते होते बच्चा एक दो वर्ड, सबसे पहला वर्ड बच्चा ज़्यादातर माँ बोलता है, जो कि सबसे इजी भी होता है बच्चे के लिए, और बच्चा माँ से कुछ ज़्यादा ही रिलेट होता है, इसलिए बच्चा सबसे पहले माँ बोलता है, पापा बोलता है या पा बोलता है या दादा बोलता है। इस तरह के एक दो वर्ड, सिर्फ एक दो वर्ड वो बोलना सीखता है और ये बच्चे की बोलने की शुरुआत होती है। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि सभी बच्चों की एक ही टाइम पे शुरुआत हो बोलने की, कुछ वजह हो सकती है जो मैं आगे चल के बताऊंगी। और बच्चा एक साल का होते होते उस वर्ड को दादा या माँ या पापा जो भी बोलता है तो उसको एकदम साफ बोलने लगता है। लगभग डेढ़ साल का होते होते आपका बच्चा और ढेर सारे वर्ड बोलना सीख जाएगा। बच्चा सबसे पहले यही बोलना सीखता है कि जब भी वो भूखा होता है तो वो आपसे खाना मांगना, दूध मांगना सीखेगा, मम्मा दूधू या मम्मा भूख। जिस तरह से आप उससे बोलती हूँ वही चीज़ बच्चा आपकी कॉपी ही करेगा धीरे धीरे। बस ये है कि उसकी जो लैंग्वेज होगी थोड़ा तोतली होगी, और कुछ बच्चे साफ़ भी बोलते हैं, वो धीरे धीरे अगर तोतला भी बोल रहा है तो धीरे धीरे साफ़ हो जाता है। लेकिन आपको एक चीज़ का और ध्यान रखना है कि आपको कभी भी बच्चे के साथ तोतला कर नहीं बोलना है। बच्चा छोटा है, वो बोलना सीख रहा है, लेकिन जैसा आप बोलेंगी बच्चे की आदत में शामिल हो जाएगा। और अगर आप तोतला के बोली तो बच्चे की आदत में शामिल हो जाएगा, तो फिर बच्चे को सही बोलने में काफ़ी परेशानी होगी और आगे चल के आपको भी वो अच्छा नहीं लगेगा। शुरुआत में तो बच्चों की तोतली बोली बहुत अच्छी लगती है, लेकिन अगर आपने उसको टाइम से नहीं सुधारा तो आगे चल के वो आपको खुद नहीं अच्छा लगेगा। बच्चा जब डेढ़ साल का हो जाता है, उसके बाद दो साल तक आते आते वो छोटे-छोटे सेंटेंस बोलना सीख जाता है, एक साथ एक या दो वर्ड को जोड़कर बोलना सीख जाता है। ये तो थी एक नॉर्मल चीज़ कि बच्चे नॉर्मली किस मन से बोलना शुरू करते हैं और किस तरह से वो धीरे-धीरे आगे हर चीज़ को सीखते जाते हैं और बोलना सीख जाते हैं। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो आठवें महीने में बिल्कुल भी नहीं बोलना सीखते, एक साल के हो जाते हैं बिल्कुल भी बोलना नहीं सीखते। कुछ बच्चे ऐसे हो जाते हैं डेढ़ साल तक भी नहीं सीखते, लेकिन डेढ़ साल तक माँ या पा कहना सीख लेते हैं। तो उसमें भी आपको परेशान नहीं होना है। कुछ बच्चे देर से बोलते हैं, इसकी कई वजह हो सकती है। आ, ऐसा भी हो सकता है कि जब आपका बेबी हुआ वो बहुत ही ज़्यादा वीक रहा हो, तो जब बच्चे होने के टाइम पे, जब बर्थ के टाइम पे ही बहुत वीक होते हैं, तो फिर उनकी हर चीज़ थोड़ा लेट से होती है, उनकी ग्रोथ लेट से होती है, इसलिए वो जो भी चीज़ें सीखते हैं सब में कुछ ना कुछ मन का डिफरेंस ज़रूर होता है। एक नॉर्मल बच्चे से कुछ ना कुछ डिफरेंस ज़रूर होता है, लेकिन ये कोई परेशानी वाली बात नहीं है, ये भी नॉर्मल ही है, बस थोड़ा लेट से सीखेगा आपका बच्चा। एक वजह ये भी हो सकती है कि बच्चा आपका बिल्कुल नॉर्मल है, बिल्कुल वो बोलना सीख सकता है, लेकिन घर में उससे कोई सही से बात नहीं करता है। जैसे कि आप, आप घर में अकेले रहते हो, जॉइंट फैमिली नहीं, आप अकेले रहते हो, लेकिन आप काम में ज़्यादा बिजी रहते हो, अपने बच्चे को उतना टाइम नहीं देते हो, या टाइम आप दे रहे हो, आप कुछ, आप माँ हैं, आप अपने बच्चे को फीड तो कराती हैं, उसको खाना तो खिलाती हैं, तो जब आप खाना खिला रहे हो तभी आप उससे छोटी-छोटी बातें कर सकते हो, आप उसके साथ थोड़ी देर खेल सकते हो, ज़्यादा से ज़्यादा आप उसके साथ बोलने की कोशिश करो। और जब बच्चा चार महीना का हो जाए उसी के बाद से ही आप अपने बच्चे से बातें करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि तीन चार महीने का बच्चा धीरे-धीरे आप जब बोलेंगे तो उसकी आंखें ठहरने लगती हैं और वो अंदाज़ा लगाता है कि कहाँ से आवाज़ आ रही है। शुरुआत में आपने देखा होगा जब बच्चे होते हैं तो आप कुछ भी बोलेंगे तो उनकी आंखें एक जगह नहीं ठहरती। ये अगर आप सामने बैठे हो तो कोई ज़रूरी नहीं है कि उसकी आंखें आपके फेस पे ही आके ठहरें, लेकिन धीरे-धीरे दो तीन महीने के बाद बच्चा आपकी आवाज़ से, आपकी बोली से मुस्कुराना सीखता है और आवाज़ आपकी सुनता है, धीरे-धीरे उसको पहचानने लगता है। इससे आपको अंदाज़ा होता है कि आपका बच्चा अच्छे से सुन सकता है और जब अच्छे से सुन सकता है तो वो बोलेगा भी अच्छे से। तो आप इस चीज़ का ज़रूर ध्यान रखिए कि आप अपने बच्चे से खूब ढेर सारी बात करिए, उसको अपने आसपास की चीज़ों के नाम बताइए, जिससे हर चीज़ को वो बोलने की कोशिश करेगा, वो समझेगा कि ये बॉल है या ये टॉय है या ये दूध है, जो भी चीज़ें उसके आसपास हों आप उसको ज़रूर सिखाइए, हर चीज़ों के नाम सिखाइए। जितना ज़्यादा आप बच्चे से बोलेंगी उतना जल्दी आपका बच्चा बोलने लगेगा, वरना एक नॉर्मल बच्चा भी बोलने में देरी कर सकता है। ये बहुत मेन वजह हो सकती है, क्योंकि छोटे बच्चे कॉपी ही करते हैं और जैसा आप करेंगे बच्चा वैसे ही कॉपी करेगा। बच्चे के देर से बोलने की एक वजह यह भी हो सकती है कि आपका बच्चा प्रीमैच्योर हुआ हो, नाइन मंथ से पहले ही उसका जन्म हो गया हो, तो ऐसे बच्चे भी, हर बच्चे नहीं कि जो बच्चे भी प्रीमेच्योर हों सब बच्चों के साथ ऐसा हो, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो टाइम से पहले हो जाते हैं, वो थोड़ा देर से बोलना सीखते हैं, उनकी ग्रोथ थोड़ा देर से होती है। और एक वजह ये भी हो सकती है कि आपके अगर जुड़वा बच्चे हों तो उसमें हो सकता है एक ज़्यादा एक्टिव हो और एक थोड़ा कम एक्टिव हो, तो उसमें भी कोई परेशानी वाली बात नहीं है, आगे चल के वो बच्चा भी बोलना सीख जाएगा। और एक वजह ये भी हो सकती है कि आपके बेबी के कान में कोई इन्फेक्शन वगैरह हो गया हो, तो अगर उसके कान में कोई प्रॉब्लम है, बच्चा अगर आपकी बात सही से सुन नहीं सकता है तो वो बोलना भी नहीं सीखेगा, क्योंकि बच्चे को कोई भी लैंग्वेज नहीं आती है, कुछ भी बोलना नहीं आता है, वो आपकी बातों को सुनकर ही बोलना सीखता है, आपकी बातों को ही वो कॉपी करेगा, इसलिए एक वजह ये भी हो सकती है। और एक वजह ये भी हो सकती है कि आपके बच्चे को कभी चोट लग गई हो, सिर में उसके चोट लग गई हो, बच्चे का माइंड उतना ज़्यादा डेवलप ना हो पाया हो उस चोट की वजह से, तो भी हो सकता है बच्चे के बोलने में कुछ रुकावट हो रही हो और यह बच्चा देर से बोलना सीखे। अगर आपके बच्चे को कभी इस तरह की चोट लगी है, आपको ध्यान आ रहा है और बच्चा देर से बोल रहा है, मतलब बच्चा बोलना नहीं सीख रहा है, तो आप एक बार डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए, डॉक्टर से बताइए। एक बार बेबी को इस तरह से चोट लग चुकी है तो डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट करेंगे और हो सकता है उससे आपका बच्चा बोलना सीख जाए। और एक वजह हो सकती है कि बच्चे का तालू कटा हुआ हो, तब भी बच्चा नहीं बोल पाएगा सही से, उसको बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगी बोलने में। इसमें आपको डॉक्टर को दिखाना चाहिए, डॉक्टर ही उसको बता सकते हैं अगर बच्चे का तालू कटा हुआ होगा। अगर आपका बच्चा नहीं बोल रहा है, बहुत ही ज़्यादा दिन हो गए हैं, तो आप एक बार डॉक्टर को इसके लिए भी दिखा सकते हैं। अब आप इस सब चीज़ का ध्यान रखते हुए ये ध्यान रखिए कि आपका बच्चा किस मंथ का है और जो जो मैंने बताया कि किस मंथ तक वो क्या-क्या बोल सकता है, कितने वर्ड बोल सकता है, और अगर उतना नहीं बोल पा रहा है, उससे एक दो वर्ड कम बोल रहा है, थोड़ा बहुत बोल रहा है, तो भी आप परेशान मत होइए। अपने बच्चे से ज़्यादा से ज़्यादा बातें करिए, उसको ज़्यादा से ज़्यादा वर्ड सिखाइए बोलने के लिए, उसको अपने आसपास की चीज़ों को दिखाइए, समझाइए, बोलना सिखाइए, तो वो ज़रूर बोलेगा। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर कर दीजिए, channel पर नया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए।